आम आदमी पार्टी के फायर ब्रांड नेता संजे सिंग ने एक बयान दिया है जिसकी चारों और जबरदस्ट चर्चा है संजे सिंग के बयान हमेशा चर्चा में रहते हैं और इसी के कारण वो हमेशा ट्रोल्स के निशाने पर रहते हैं इस बार उन्होंने भारतिय जन्ता पार्टी पर बहुत ही तीखा हमला किया है उन्होंने आरोप लगाया है कि भारतिय जन्ता पार्टी नौजवानों को नफर इस बार उनका दिया गया ये बयान सुर्खियों में है। से पीटेंगे लेकिन नौजवानों एक भी शब्द मत बोलना हम मुसल्मानों से लड़ने हैं। करोना की महावारी में समसान में लकडिया नसीब नहीं होगी। तुमको दवा भी नहीं मिलेगी। आक्सीजन भी नहीं मिलेगी। और तुमको बिड़ का इंतजाम भी नहीं होगा। मर जाना। भले ही तुम्हारी घाट पर लास सर्ती हुई मिले। चील कवे कुपते रोचते रहे। लेकिन रोना चीखना मत मुसल्मानों से लड़ रहे। महनाई के कारण तुम्हारी कमर तूट जाए। तुम्हारे घर में चूले ना जले। लेकिन आवाज मत निकालना। हम मुसल्मानों से लड़ रहे। देश का किसान बले लिए एक साल का सरकों पर बैठा रहे। आसुगैस के गोले भी हम छोड़ेंगे। लाक्यों से पिटवाएंगे भी उनको खालिस्तानी भी कहेंगे। यवाली कहेंगे, सारे साथ सो किसानों की शहादत पिलेंगे। लेकिन एक आवाज मत निकालना, हम मुसल्मानों से लड़ रहे हैं। अरे बेइमानों, मुसल्मानों से लडने के नाम पर तुमने पूरे हिंदुस्तान को बर्बाद कर दिया, अब ये बर्बादी हिंदुस्तान के लोग पर दास्त नहीं करें। एक लकल सुंधा लोगों ने आपको नसा सुंधा दिया है, मुसल्मान, मुसल्मान, मुसल्मान। इनसे एक ही बात कहना, हिंदु मुसल्मान बद्ल करो, और हमारे घर का नौजवान बेरोदगार है, पहले उसकी नौकरी की बात करो। झाल झाल